तो बड़े मिया, छोटे मिया और मैदान को थेटर में देखने के लिए टाइगर श्रॉफ, अक्षे कुमार और अजे देगण के फैंस बहुत बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं लेकिन अब इन दोनों फिल्मों को लेकर दोनों फिल्म के मेकर्स का एक बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है आज वो मैं बताओंगा आपको वीडियो में एंड तक बने रहिएगा फिलहाल पहले बात करेंगे इन दोनों फिल्मों के एडवांस कलेक्शन की पहले बात करते हैं मैदान की तो मैदान का जो नाइट अभी थोड़ी दिर पहले जो कलेक्शन की रिपोर्ट सामने आई थी उसके हिसाब से अभी तक मैदान ने फर्स डे कलेक्शन कर लिया है लगबग 14 लाग के आसपास और इसमें शोज जो हैं लगबग 2600 शोज के आसपा इसमें कर लिया है एडवांस का और शोज मिले हैं 2680 और लगबग 4500 के आसपास टिकेट सोल्ड आउट हो चुके हैं लेकिन अभी थोड़ी दिर पहले की जो रिपोर्ट के सामने आई है वो शाम की रिपोर्ट से थोड़ा सा थोड़ा सा नहीं लगबग बहुत जादा फरक है उसमें शाम को छे बजे की जो मैं रिपोर्ट देख रहा था वो मैदान की रिपोर्ट जो थी वो 27 लाग के आसपास का कलेक्शन इस रिपोर्ट में शाम की रिपोर्ट में बताया जा रहा था और जो टिकेट सोल्ड आउट हुए थे वह लगबग 14000 और शोज जो मिले थ और करीब 12000 टिकेट सोल्ड आउट हो चुके थे इतना बड़ा फरक जो आया शाम की और रात की रिपोर्ट में रात की रिपोर्ट तो आधे से भी कम है लेकिन इसका रीजन नहीं पता शायद टेक्निकली कोई डेटा मिस हो गया हो या कुछ भी हो सकता है शायद यह रिपो आप देख सकते हैं इस फिल्म में टीम इंडिया को यानि के फुटबॉल टीम को कोच करते हुए जिन्हों ने 195-1962 तक फुटबॉल टीम को कोच किया था और दो गोल्ड मेडल भी फुटबॉल टीम को जितवाए थे इसमें सबसे पहले तो प्लस पॉइंट है अजे के फैंस हैं वो किस कदर इस फिल्म का इंतजार कर रहे हैं ये भी आपको मालूम है और फिल्म की हाइप भी बहुत अच्छी है हलाकि प्रमोशनल एक्टिविटी मैदान की बहुत जादा नहीं की गई है मगर फिर भी लोगों को मैदान का इंतजार है बेसबरी से इंतजार है और मेरी जो फिल्मों में वो मैदान ही है बाकी कॉमेंट में बताईएगा कि आप कौन सी फिल्म देखना चाहेंगे अब बात करते हैं हम बड़े मिया छोटे मिया की बड़े मिया छोटे मिया की वी फिल्म के हिट होने के तीन से चार बड़े स्ट्रॉंग रीजन है पहल इस फिल्म से वो दुबारा action hero के रूप में आपको नजर आएंगे और दूसरा plus point इस फिल्म का जो action है बड़े VFX के साथ में इस फिल्म का action है और बताया जा रहा है कि real action अक्षे कुमार ट्राइश रॉफ ने इसमें किया है तो अगर ऐसी बात है तो action भी एक plus point है इस फिल्म क जो देखने में मज़ा आएगा तीसरा प्रत्वी राज सुकुमारन आप उनकी acting सलार में देख चुके हैं और अभी हाल में ही उनकी मल्यालम फिल्म दा गोट लाइफ जिस तरह से बॉक्स ओफिस पर जंडे गार रही है वो आप सबको पता ही है और इसके लावा चौथा ज अगर अपनी पुरानी फिल्मों की तरह भी इसमें acting करी तो फिल्म पर तो बहुत जादा कुछ असर नहीं पड़ेगा फिल्म तो हिट हो जाएगी और इस फिल्म में देश भी शायद वो बचा लें लेकिन अपना career वो इसके बाद में नहीं बचा पाएंगे ये बात तो प कि आपको पता है दोनों फिल्में 10 अपरिल को ही रिलीज होनी थी एद वले दिन लेकिन अब थोड़ा सा चेंज इन दोनों फिल्मों की रिलीज टाइम को लेकर किया गया है फिल्म 10 अपरिल को ही रिलीज हो रही है मगर morning और afternoon के shows इस फिल्म के नहीं रखे गए है उसका reason य स्तारिक को आप इसके evening और night shows देख सकते हैं यह छोटा सा changes है मुझे लगता है कि इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है मेरी तो मैं दुबारा से बोल रहा हूं कि first choice जो है वो है मैदान कॉमेंट्स मैं जरूर बताइएगा कि आप किस फिल्म को पहले देखना और बाकी आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं किसी अगले वीडियो में जैहन